इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gluflozin 5 Tablet type दो डायबिटीज मेलिटस के इलाज के लिए अकेले या अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल किया जाता है। यह मधुमेह में देखे जाने वाले उच्च रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है। यह मधुमेह की गंभीर जटिलताओं की संभावना को कम करता है और हृदय रोग को रोकने में भी मदद करता है। Gluflozin 5 Tablet को दिन में किसी भी समय खाने के साथ या खाने के बिना लिया जा सकता है, लेकिन आपको इसे रोजाना एक ही समय पर लेने का प्रयास करना चाहिए। खुराक आपके डॉक्टर द्वारा तय की जाएगी। अपने डॉक्टर से पूछे बिना इसे लेना बंद न करें। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके रक्त शर्करा का स्तर बढ़ सकता है और आपको गुर्दे की क्षति और अंधापन जैसी गंभीर जटिलताओं के जोखिम में डाल सकता है। यह दवा केवल एक उपचार कार्यक्रम का हिस्सा है जिसमें आपके डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार स्वस्थ आहार, नियमित व्यायाम और वजन कम करना शामिल होना चाहिए। Gluflozin 5 Tablet के सबसे आम Side effects में योनि का फंगल संक्रमण, नासोफेरिंजिटिस यानी कि गले और नाक के मार्ग की सूजन और मूत्रपथ के संक्रमण शामिल हैं। इससे शरीर में बहुत अधिक पानी की कमी हो सकती है। निर्जलीकरण को रोकने के लिए खूब सारे तरल पदार्थ पिएं। अच्छी स्वच्छता बनाए रखने से जननांग क्षेत्र में फंगल संक्रमण के विकास को रोकने में मदद मिल सकती है। इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को सूचित करें कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई समस्या है या मूत्रपथ का संक्रमण है या यदि आप पानी की गोलियां यानी कि मूत्रवर्धक ले रहे हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। इसे लेते समय अत्यधिक शराब के सेवन से बचें क्योंकि इससे कुछ दुष्प्रभाव विकसित होने का खतरा बढ़ सकता है। इस दवा को लेते समय नियमित रूप से अपने रक्त शर्करा के स्तर की निगरानी करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।